इस गाइड में हम आपको दिखाएंगे कि Maxi Cryptocurrency Exchange पर अपने अकाउंट को कैसे फंड करें और Ultima Token खरीदें, एक्सचेंज में लॉग इन करें. Wallets, Deposit को चुने, List से उस Cryptocurrency का चैन करें जिसे आप Exchange और OneChit Network पर भीजना चाहते हैं. इसके बाद Click to Generate Address पर क्लिक करें, टॉप अप करने के लिए एक QR Code दिखाई देगा, साथ ही एक Address भी उपलब्ध होगा, जिसे आप Copy कर सकते हैं. आपके लिए सुविधा जनक किसी भी तरीके से इस Address पर Cryptocurrency भेजें. Transaction Process होने तक इंतजार करें. जब Processing पूरी हो जाएगी, तो आप देखेंगे कि आपके Wallet का Balance बढ़ गया है. अब आप अपना पहला On Order दे सकते हैं. ऐसा करने के लिए Spot सेक्शन पर जाएं. Search सेक्शन में दाई और उस Cryptocurrency का नाम दर्ज करें, जिसे आप खरीदना चाहते हैं. आईए Ultima सर्च करें. आप Ultima को Market, अर्थात, वर्तमान, मूल्य पर खरीद सकते हैं, या वांचित मूल्य पर एक Limit On Order निर्धारित कर सकते हैं. आप एक Stop Limit On Order भी सेट कर सकते हैं, जो आपको अपने ट्रेड के निश्पादन मूल्य को नियंतरित करने के लिए एक ही समय में Stop Price और Limit Price सेट करने की अनुमती देता है. वांचित On Order टाइप का चैन करें. वह कीमत चुनें, जिस पर आप Ultima खरीदना चाहते हैं. Limit On Order के मामले में, Ultima की वह मात्रा चुनें, जिसे आप खरीदना चाहते हैं और Buy Ultima बटन पर क्लिक करें. तयार है, आपने Maxi Exchange पर Ultima खरीदा. अब इन्हें Smart Wallet में ट्रांसफर करना होगा. Exchange से टोकन भेजने के लिए, आपको अपना Wallet एड्रेस कॉपी करना होगा. ऐसा करने के लिए, Smart Wallet एप खोलें और Ultima कार्ड पर टैप करें. आपको अपना Wallet एड्रेस दिखाई देगा, जिसे आप Copy आइकन पर क्लिक करके Copy कर सकते हैं. Maxi पर लोटें. मेनू में Wallet, Withdraw को चुने, सर्ज बार में Ultima टोकन का नाम दर्ज करें. Copy किया गया Wallet एड्रेस और Ultima की वह राशिदर्ज करें, जिसे आप भेजना चाहते हैं. भेजने की पुष्टी करें और ट्रांजेक्शन को प्रोसेस करने के लिए Exchange का इंतजार करें. एक बार ट्रांजेक्शन प्रोसेस हो जाने पर आपको अपने Wallet में टोकन प्राप्थ होंगे. कृपया ध्यान दे, अपने Wallet से Ultima के साथ ट्रांजेक्शन भेजने के लिए आपके पास अपने Balance में Smart Coin होने चाहिए. आप निम्नलिखित तरीकों से Smart प्राप्थ कर सकते हैं. पहला, किसी से उन्हें अपने पास भेजने के लिए कहे. दूसरा, स्वैपिंग का उप्योग करके प्राप्थ करे. तीसरा, Exchange पर खरीदारी करे और अपने Wallet में भेजे. कोइन्स बिट के जरीए, आपके Wallet में Smart भेजने की प्रक्रिया, Altima के साथ इस Guide में बताई गई प्रक्रिया के समान है.